हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Cooking with Amrita में। आज मैं शेयर कर रही हूँ besan lachha parantha की रेसिपी, जिसे आप छोटी मोटी भूख के लिए शाम या सवेरे किसी समय 10 से 15 मिनट में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल में दो कप गेहूँ का आटा लिया है। दो कप आटे से मैंने पाँच पराठे बनाए हैं। आपको जितने पराठे बनाने हैं उसके हिसाब से आटा ले लीजिए। अब आटा को गूंद लेते हैं। तो जैसे हम नॉर्मल चपाती का आटा गूंदते हैं वैसे ही आटा गूंदना है। तो मैंने दो कप आटा के लिए एक कप पानी लिया है। आटा में पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। और जैसा हम चपाती के लिए आटा गूंदते हैं वैसे ही आटा का डो तैयार कर लेना है। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। आटा को मैंने गूंद लिया और एक कप में एक चम्मच के लगभग पानी बच गया है। अभी आटा को ढककर 10 मिनट के लिए साइड रख देते हैं और तब तक besan lachha parantha के लिए मसाला besan बना लेते हैं। इसके लिए एक बाउल लिया है, उसमें चार बड़े चम्मच besan लिए हैं। अब इसमें आधी छोटी चम्मच देगी मिर्च, एक तिहाई छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स या लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा, एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन, आधी छोटी चम्मच नमक। नमक और मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। एक चौथाई छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, दो पिंच हींग और एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी को क्रश करके डाला है। अब सभी सामग्री को एक चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारे मसाले पूरे besan में एक सार से हो जाएं और इसको साइड रख देते हैं। आटा गूंद कर रखे हुए पंद्रह मिनट हो गया है तो एक बार आटा को फिर से हम तीन चार मिनट के लिए गूंद लेते हैं जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। और अब इससे लोई तोड़ लेते हैं। तो मैंने पांच पराठे बनाए तो मैंने पांच लोई तोड़ ली है। अब गैस पे तवा को गर्म होने रख दिया है और इधर तब तक हम lachha parantha बेल लेते हैं। lachha parantha बनाने के लिए सबसे पहले एक लोई को गोल करते हैं और उसको पलथन लगा के एक चपाती बेल लेनी है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम नॉर्मली चपाती घर में बेलते हैं। चपाती बेलने में बीच-बीच में जैसे हम पलथन लगाते हैं वैसे ही इसमें भी पलथन लगा के इसको बेल लेंगे। तो मैंने चपाती बेल के तैयार कर ली है। अभी हम इसमें besan की फिलिंग करके lachha parantha बनाएंगे। सबसे पहले चपाती पे एक छोटा चम्मच घी डालकर इसको लगा लेंगे। घी की जगह पे आप ऑयल का भी प्रयोग कर सकते हैं। घी से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। घी को पूरे चपाती पे फैला लेना है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब जो मसाला besan बना के तैयार किया था उसको चपाती पे फैलाना है। चपाती पे जो घी लगाया है besan उससे चिपक जाएगा। तो अभी सबसे पहले besan को चपाती पे फैला लेते हैं।
बेसन को पूरी चपाती पे फैला लिया, अब चपाती को फोल्ड करना है। तो जैसे बचपन में हम पेपर को फोल्ड करके फ़ैन बनाते थे, उसी तरह से अभी चपाती को फोल्ड करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो चपाती को मैंने फ़ैन की तरह फोल्ड कर दिया है। अभी इसको थोड़ा सा लंबा करेंगे। इससे क्या होगा कि lachha parantha का जो गोला है उसमें ज़्यादा सर्कल बनेंगे, जिससे कि ज़्यादा लच्छे आएंगे। तो इसको थोड़ा लंबा करें, लेकिन बस ध्यान रहे कि ये टूटे नहीं। अब इसका गोला तैयार कर लेते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और इसका जो लास्ट पार्ट है उसको एक तरफ lachha parantha में नीचे करके प्रेस कर देंगे और इस तरह से lachha parantha का लोई तैयार हो गया। तो अब इसको बेल लेते हैं। इसके लिए इसमें सबसे पहले पलथन लगा लेंगे और पलथन लगाकर इसको हल्के हाथों से बेल लेंगे। तो बेलते समय भी आपको लच्छे साफ दिख रहे होंगे, जो कि तवे पर सेकने के बाद तो बिल्कुल खुल के आएंगे। तो बस lachha parantha बेल के तैयार है। इधर तवा भी गर्म हो गया है। तो lachha parantha को बेल के अब तवे पे डाल देते हैं और दो मिनट के बाद इसको पलट देते हैं। जब तक ये पराठा सीख रहा है, मैं दूसरा lachha parantha बेल लेती हूँ। तो मैंने चपाती बेल ली है। अब एक चम्मच घी लेकर घी को पूरी चपाती पे फैला देते हैं, क्योंकि जहाँ घी नहीं होगा वहाँ पे बेसन नहीं चिपकेगा, इसलिए ध्यान से पूरी चपाती पे घी को फैलाना है। अब घी फैला लिया। अब मसाला बेसन लेते हैं और इसको पूरी चपाती पे फैला देते हैं। अब चपाती को फोल्ड कर लेना है। चपाती को फोल्ड करने से इसमें लच्छे बनते हैं। तो चपाती को थोड़ा-थोड़ा करके फोल्ड करते जाएंगे। इस तरह से पूरी चपाती को फोल्ड कर लिया है। और अब इस फोल्ड किए हुए चपाती को थोड़ा सा लंबा कर लेते हैं। इससे इसमें ज़्यादा सर्कल बनेंगे और इससे फिर लच्छे भी ज़्यादा बनेंगे। बस फोल्ड करते समय ध्यान ये रखना है कि ये चपाती बीच से टूट ना जाए। और अब एक सिरे से फोल्ड करते हुए इसकी लोई तैयार कर लेंगे और जो लास्ट सिरा बचेगा उसको पीछे की तरफ दबा देंगे और इसको पलथन लगा के हल्के हाथों से बेल लेते हैं। तो इस तरह से दूसरा lachha parantha भी बेल के तैयार है। अब जो तवे में lachha parantha था उस पर घी लगा देंगे और घी लगा के इसको पलट देंगे और फिर दूसरी तरफ से भी घी लगा देते हैं। पराठों के साइड्स को प्रेस करते हुए सेकेंगे, इससे साइड से पराठे क्रिस्पी बनते हैं। पराठों के साइड्स को प्रेस करते हुए दोनों तरफ से डार्क गोल्डन कलर के होने तक सेक लेते हैं और इस तरह से ये एक lachha parantha बनके तैयार हो गया। ये वाला पराठा मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ और दूसरा lachha parantha जो बेल के तैयार किया है तवे में डाल देती हूँ। इस तरह से मैंने सारे लच्छे पराठे बना लिए। lachha parantha को सर्व करने से पहले गरम गरम ही दोनों हथेलियों के बीच में रख के इसको एक बार इस तरह से क्रश कर लें। इससे पराठा के लेयर्स और भी खुल जाते हैं, जो दिखने में अच्छे लगते हैं।